कुछ समर्थकों ने यह भी कहा, बोले नेता बढ़िया है, बस हमारी पार्टी में आ जाए तो यहाँ Abhay Singh ऊपर योगी जी, ऐसा कहा समर्थकों ने।
माननीय मुलायम सिंह यादव जी ने जेल में रहते हुए हमको टिकट दिया और मैं विधायक बना। तो जिस नेता का, जिस पार्टी का हमारे ऊपर इतना बड़ा एहसान है, जब वो कहेंगे भाग जाओ Abhay Singh, तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है, तो हो तब हम अपने आके घर बैठ जाएंगे, तब भी मैं किसी दूसरी पार्टी में नहीं जाऊंगा।
यह Abhay Singh हैं, अयोध्या की गोसाईगंज सीट से Samajwadi Party के विधायक। मुलायम सिंह का एहसान जता रहे थे, कह रहे थे कि सपा को दगा देने का सवाल ही नहीं। ये वीडियो 2022 का है, जब उत्तर प्रदेश में विधानसभा के चुनाव चल रहे थे और हम और मेरे साथ सौरभ जी, हम दोनों लोग इनके घर पे गए हुए थे, तब interview किया था और तब उन्होंने Abhay Singh ने ये कहा था, लेकिन वो साल दूसरा था, ये साल दूसरा है, दो साल बीत गए हैं, अब ना मुलायम सिंह है ना मुलायम सिंह से किया गया Abhay Singh का वादा है। Abhay Singh ने पाला बदल लिया है। Rajya Sabha के चुनाव में उन्होंने Antaraatma ki Awaz सुनते हुए, अंतरात्मा वाला बयान देते हुए BJP के उम्मीदवार को वोट कर दिया है। सुनिए जरा।
कल आप वहां डिनर पे नहीं गए, कई सारी बातें कह रहे हैं लोग।
तो अब अब निष्ठा कहाँ पे है?
तो लोग कह रहे हैं आप क्रॉस वोट करेंगे।
निष्ठा कहाँ पे है? वोट देने जा रहे हैं। वोट किस उम्मीदवार को देंगे आप?
ये बताएंगे तो वोट खारिज हो जाएगा।
राकेश जी, राकेश जी, राकेश जी, राकेश जी, आप भी नहीं जाते, कल आप भी गए नहीं थे।
ये कह रहे हैं नाराज हैं आप, राम मंदिर नहीं जाने दिया गया। वोट देने के बाद वोट वोट देने के बाद बोलेंगे।
Samajwadi Party के नहीं तो किसको वोट देंगे?
राम मंदिर नहीं जाने दिया तो नाराज हैं।
किसको?
नाराज हैं राम मंदिर नहीं मिला तो नाराज हैं।
सपा के विधायक नहीं थे।
वोट बताया नहीं जाता भाई।
सपा के लोग तो कह रहे हैं कि वो गद्दारी से
हम तो उसी कुल खानदान के हैं जी, और इन लोगों ने नहीं जाने दिया था।
तो प्रभु श्री राम के नाम पे वोट देंगे?
इन लोगों ने दर्शन करने नहीं जाने दिया था ना आपको अभय भैया।
प्रभु श्री राम के नाम पे वोट देंगे आप?
पहले बसपा में, फिर बसपा से सपा में आए Abhay Singh और अब BJP की तरफ बढ़ चले Abhay Singh. पिछले चुनाव में BJP की aarti tiwari को उन्होंने हराया था। aarti tiwari कौन? khabbu tiwari की पत्नी। khabbu tiwari कौन? जो 2017 में भाजपा के टिकट पर चुनाव जीते थे, विधायक बने थे और बाद में उनका डॉक्यूमेंट्री एविडेंस हुआ, उन्हें सजा हो गई, उन्हें अपनी मार्कशीट में फर्जीवाड़ा करने के उस, के मामले में दोषी पाया गया, तो कहानी बदल गई और फिर aarti tiwari को टिकट दिया गया। मजबूती से चुनाव लड़ा और उस चुनाव के हम गवाह थे, हम गांव-गांव घूम रहे थे और जातीय समीकरण को इतने अच्छे से Abhay Singh ने साधा। Abhay Singh की छवि अपने इलाके में एक तरीके से रॉबिन हुड वाली है और जो बाकी जातियों के लोग भी हैं वो भी उनसे अटैचमेंट फील करते हैं, उनसे जुड़ाव महसूस करते हैं। तो एक तरफ ठाकुर वोट, एक तरफ ब्राह्मण vote, khabbu tiwari versus Abhay Singh की लड़ाई थी। Abhay Singh ने बाकी जातियों को साथ लिया, चुनाव जीते और Abhay Singh की अदावत की जो चर्चा थी वो भी उस समय खूब हुई। इकलौती विधानसभा थी हमें लगता है पूरे उत्तर प्रदेश में जहां गोली चलने की खबर आई थी, जहां मुकदमा दर्ज हुआ था। खैर, Abhay Singh के बारे में और क्या कहा जाता था? कभी कहा जाता था कि वो mukhtar ansari से उनके बहुत करीबी संबंध है। जब हमने mukhtar ansari के से संबंध के बारे में उनसे सवाल पूछा था तब Abhay Singh ने क्या कहा था, ये भी आपको सुनना चाहिए।
एक ऑडियो टेप और एक नेता का नाम बार-बार आपके साथ जोड़ा गया, mukhtar ansari, दोस्त हैं आपके?
जेल में मुलाकात हुई, जेल में हमारे साथ बंद रहे वो।
हम्म।
हाँ।
किस मामले में थे आप जेल में?
हम उस समय बंद थे, एक हेमेंद्र प्रताप सिंह की हत्या हो गई थी यूनिवर्सिटी में, उस केस में बंद था।
हम्म। अच्छा। तो मित्रता है आपकी और मुख्तार की?
अरे हम भी विधायक रहे, विधायक वो भी थे, विधानसभा मिलते थे, दुआ सलाम होता था, उसके पहले भी जेल में बंद रहे, संबंध तो है ही, दुआ सलाम तो है ही है।
तो Abhay Singh उत्तर प्रदेश की राजनीति में एक चर्चित नाम है और BJP में जाने के बाद अब फिर से चर्चा होने लग गई है। कभी कृष्णानंद राय की हत्याकांड हो, सीएमओ हत्याकांड हो, इन सबको घुमा फिरा कर Abhay Singh तक आरोप लगते थे। दाहिना हाथ कभी कोई कह देता था mukhtar ansari का। लखनऊ विश्वविद्यालय में छात्र की छात्र राजनीति की, वहां से आगे बढ़े। BJP विधायक जब कृष्णानंद राय की हत्या हुई तो उसमें फोन पर बातचीत के एक ऑडियो वायरल हुआ था, उसमें कहा जाता है कथित तौर पर एक आवाज़ Abhay Singh की है, लेकिन वो Abhay Singh ने कहा कि वो बात साबित हो नहीं पाई। तो ये तमाम चीज़ें मुन्ना बजरंगी ने जो चोटी काटी थी उसको लेकर के काफ़ी चर्चा रही। फिर धनंजय सिंह और Abhay Singh को की दोस्ती की भी बड़ी चर्चा होती थी, जो जौनपुर वाले नेता हैं धनंजय सिंह, बाद में कहा जाता है कि दोनों के रिश्ते वैसे नहीं हैं। खैर Abhay Singh ने और क्या बताया था तब सुनना चाहिए। पहले जो है दोस्ती थी, फिर ठेकेदारी पट्टेदारी को लेकर के विवाद।
अरे आप जान लीजिए दोस्तों झगड़ा क्यों हुआ, सीधे सीधे यही पूछ लो यार।
बताइए। हाँ हाँ तो बताइए।
हाँ इधर उधर भटक रहे हैं।
हाँ।
ये बगल सराय राशि गांव गए थे आप, देखा आपने?
हम्म। गए थे।
इस गांव का लड़का है संतोष सिंह था, उसकी बूढ़ी माँ थी सिर्फ।
हम्म। हम्म।
संतोष सिंह इस गांव में पहले दो गोल हुआ करते थे, एक शिवचंद सिंह, एक एकादशी सिंह की, दोनों में झगड़ा होता चलता था, एक एक मर्डर दोनों तरफ से हुआ।
हम्म। हम्म।
संतोष एकादशी सिंह के ग्रुप का था और शिवचंद सिंह थे।
हम्म।
शिवचंद सिंह के भाई रामबचन सिंह बॉम्बे में उसमें यूनिवर्सिटी में कुछ थे।
अच्छा।
धनंजय सिंह ने कहीं से किससे मैनेज हुआ मैं नहीं जानता हूं, संतोष को फोन करके बुलाया।
हम्म।
संतोष उसके पास गए, चूंकि संतोष हमारे संबंधों के नाते धनंजय से परिचित थे, मैं उसमें जेल में बंद था।
हम्म। हम्म।
संतोष धनंजय सिंह धनंजय और संतोष धनंजय सिंह के पास गए और धनंजय सिंह ने उनको नींद की गोली दे दी और मार दिया। और मार के उनके लाइसेंसी राइफल और कार रख लिया। उसने बाद में उनके साथ मारने वाला लड़का पकड़ा गया, उसने उनको बयान दिया कि हाँ मारने में ये लोग थे, और उसमें धनंजय सिंह मुलजिम बने थे उस केस में। तो ये हम सराय राशि गांव, आप जानते हैं हमारी पटीदारी गांव है, उन्होंने क्या बयान दिया हमारे पक्ष में भी आपने सुन लिया अभी।
हाँ, उन्होंने कहा हमारी पट्टीदारी का मामला है।
तो अगर वो हमारे परिवार का आदमी को मार देंगे तो हमारी उनसे दोस्ती चलनी चाहिए? आप इसका जवाब दीजिए।
तो वो मर्डर से दुश्मनी शुरू हुई।
उन्होंने संतोष सिंह को बुला के धोखे से मारा, उस दिन से हमारी उनकी बुराई हो गई।
तो ये है Abhay Singh की कहानी, जो, जो वफादारी की बात करते थे, कहते थे घर बैठ जाएंगे लेकिन दूसरी पार्टी में न जाएंगे। अब ये देखना होगा राज्यसभा चुनाव के बाद सपा के विधायक रहते हुए BJP के पक्ष में वोट देने के बाद वो क्या करेंगे। इसमें विधायकी तो जाएगी नहीं, तो क्या होगा, वो किस पाले में बैठेंगे, क्या इस्तीफा दे देंगे, क्या उपचुनाव में जाएंगे? जिन विधायकों ने BJP के पाले में वोट दिया है उनका भविष्य क्या है?
हमें लगता है भविष्य तय है। जब भारतीय जनता पार्टी सर्वसत्ताओं के साथ निहित है, दिल्ली से लेकर लखनऊ तक एक लैस फोर्स है इनके पास, तो डीलिंग भी अंदर खाने तो हुई होगी और उस डीलिंग में कुछ ना कुछ वादे हुए होंगे कि आपको ये दिया जाएगा, आपको ये दिया जाएगा। जो जैसे उपकृत हो सके उसे उस तरीके से किया गया होगा। अब इन विधायकों का भाजपा में, भाजपा के समर्थन में वोट करने के बाद उन्नयन शुरू होगा या अपनमन शुरू होगा, ये भी देखने वाली बात होगी। नमस्ते, मेरा नाम अभिनव पांडे है। आपके लिए खबर हमारे साथी गौरव ताम्रकार ने लिखी थी। देखते रहिए दी Lallantop. शुक्रिया।